जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आईटीबीपी के बारे में आज वीडियो में बात कर रहा हूँ तो आईटीबीपी मुख्यतः आज दो टॉपिक पर बात करने वाला हूँ। पहला है आप लोगों को फिजिकल कब होने वाले हैं, क्योंकि इसका फॉर्म जो है आप लोगों को 22 तारीख को लास्ट डेट था और आप लोगों ने जो है 22 तारीख तक सभी लोगों ने फॉर्म को फिलअप कर लिया हुआ है। तो आप लोगों का फिजिकल कब कराए जाएंगे, क्योंकि पहला स्टेप जो होता है आप लोगों का वो फिजिकल ही रहेगा। पहला आप लोगों का फिजिकल कराया जाएगा, उसके बाद आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा, फिर आप लोगों का टेस्ट कराया जाएगा, टेस्ट के बाद आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद मेडिकल होगा। ठीक है, तो इन प्रोसेस से आप लोगों को सारी चीज़ें गुजरने वाली हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को फिजिकल होगा, तो फिजिकल में जो है बहुत ही मायने रखता है यह कि टोटल कितने फॉर्म फिलअप किए होंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कैसे, देखिए इससे एक अनुमान आप लोगों को लग जाता है कि जो है फिजिकल में कितना कंपटीशन होने वाला है। चूंकि आप लोगों को कितने फॉर्म फिलअप हुए मैं बता देता हूँ, दो लाख, जी हाँ दोस्तों, दो लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ इकहत्तर बच्चों ने जो है टोटल आईटीबीपी के ट्रेड्समैन की वैकेंसी में फॉर्म को फिलअप किया हुआ है, जो कि अगली बार के मुकाबले काफ़ी कम फॉर्म फिलअप किया गया है। और इसका सबसे बड़ा रीजन, जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा रीजन है ये है कि एसएससी जीडी की वैकेंसी, जी हाँ दोस्तों, एसएससी जीडी की वैकेंसी के कारण जो है इस बार फॉर्म काफ़ी कम फिलअप किया गया है। तो फिलहाल इसमें भी आप लोगों का कंपटीशन हाई रहने वाला है। ठीक है, 1600 मीटर का रेस रहेगा आप लोगों का जो है, ठीक है, 1600 मीटर का रेस रहेगा, जिसमें आप लोगों को साढ़े सात मिनट का टाइमिंग यहाँ पर आप लोगों को मिल रहा है। ठीक है, महिलाओं के लिए 800 मीटर का रेस रहेगा, जिसके लिए उनको 4 मिनट का टाइमिंग उनको भी मिल जाएगा। ठीक है, तो ये थे आप लोगों के इससे रिलेटेड। बाकी आप लोगों का रिटन एग्जाम, रिटन एग्जाम होगा आप लोगों का है। इसके बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ हाइट वेट चेस्ट कितना मांगा जाता है। ठीक है, उसके बाद बात करेंगे आप लोगों को फिजिकल में जो है क्या क्या जो है कब होगा और क्या क्या होगा। तो पहले हम लोग देख लेते हैं क्या क्या इसमें फिजिकल में आप लोगों को होगा। तो सबसे पहले हाइट मापी जाएगी। हाइट किन किन लोगों का, देखिए टॉयलर का, ठीक है, गार्डनर का, कोबलर का हाइट जो है जनरल ओबीसी एससी, मेरी बातों पर ध्यान कीजिएगा, जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट की हाइट एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल कैंडिडेट का एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और इनका चेस्ट मेल कैंडिडेट का 80 सेंटीमीटर होना चाहिए, प्लस 5 सेंटीमीटर इनको फुलाना पड़ेगा। ठीक है, और जो इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं उनको थोड़ा सा छूट मिल जाता है, तो इनकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए, प्लस फीमेल कैंडिडेट का 155, मेल कैंडिडेट में 78 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, प्लस 5 सेंटीमीटर फुलाकर 83 करना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट है आप लोगों का एसटी कैंडिडेट का, मैंने ऊपर बात किया जनरल ओबीसी एससी का, अब यहाँ पर मैं एसटी की बात कर रहा हूँ। तो एसटी कैंडिडेट का हाइट जो होगा वो एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर रहेगा, वहीं फीमेल कैंडिडेट में 150 सेंटीमीटर, मेल कैंडिडेट में चेस्ट जो है इनका होना चाहिए 76 सेंटीमीटर, प्लस 5 सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 81 सेंटीमीटर। ठीक है, अब 5 सेंटीमीटर चेस्ट क्यों फुलाया जाता है, ठीक है, ये आप लोग हमको कमेंट में करके जरूर बताइएगा। ठीक है, यदि आप लोगों को नहीं मालूम है तो पूछ भी सकते हैं, अदरवाइज आप लोगों को मालूम है 5 सेंटीमीटर चेस्ट क्यों फुलाया जाता है तो आप लोग हमको जो है।
बता सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को आने वाले नेक्स्ट वीडियो में इसका जो है आप लोगों का जो भी अपडेट आएगा ट्रेड्समैन का, तो उस वीडियो में आप लोगों को जब लेकर आऊँगा तो मैं उसमें आप लोगों को बिल्कुल क्लियर कर दूंगा कि इस चेस्ट जो है पाँच सेंटीमीटर क्यों फुलाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब बात कर लेते हैं जो लोग सफाई कर्मचारी, वाशरमैन और बार्बर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए हाइट जो रहेगी 170 सेंटीमीटर रहेगी, फीमेल कैंडिडेट का एक सौ सत्तावन, अस्सी सेंटीमीटर चेस्ट रहेगा, प्लस पाँच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा। और जो लोग इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं उनका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होगा, मेल कैंडिडेट का 155, फीमेल का अठहत्तर सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, प्लस जो है पाँच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा। और जो एसटी कैंडिडेट है, एसटी कैंडिडेट का एक सौ बासठ दशमलव पाँच, फीमेल का एक सौ पचास, छिहत्तर सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए मेल कैंडिडेट का, प्लस पाँच सेंटीमीटर फुलाकर इक्यासी सेंटीमीटर यहाँ पर इनको करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आप लोगों को जो है कुछ और भी डिटेल्स के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए है, तो उसके बारे में आप लोगों को बात कर लेता हूँ। तो रेस यहाँ पर देख लीजिए, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया 1600 मीटर का रेस होगा जिसमें साढ़े सात मिनट आप लोगों को टाइमिंग दिया जाएगा। ग्यारह फीट आप लोगों का लॉन्ग जंप रहेगा और साढ़े तीन फीट आप लोगों का हाई जंप रहेगा, जिसके लिए तीन तीन चांस आप लोगों को दिए जाएंगे, ठीक है। 800 मीटर रेस रहेगा फीमेल कैंडिडेट के लिए, जिसमें चार मिनट पैंतालीस सेकंड का टाइमिंग दिया जाएगा। नौ फीट यहाँ पर लॉन्ग जंप रहेगा, तीन फीट हाई जंप रहेगा, जिसके लिए तीन तीन चांस दिया जाएगा, ठीक है। इसके लिए आप लोगों को कोई भी नंबर आप लोगों को नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आप लोगों को जो है सेकंड फेज की। सेकंड फेज में आप लोगों का रिटन होगा, एग्जाम होगा जो कि 50 नंबर होगा। आप लोग टोटल क्वेश्चन सभी आप लोग देख सकते हैं। जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज आप लोगों का 15 क्वेश्चन 15 नंबर का रहेगा, ठीक है। मैथमेटिक्स रहेगा 10 क्वेश्चन 10 नंबर के आप लोगों को जो है। इसके अलावा आप लोगों का जो है एनालिटिकल एप्टीट्यूड रहेगा जो कि 15 क्वेश्चन 15 नंबर के रहेंगे। बेसिक आप लोगों का हिंदी इंग्लिश रहेगा तो इसमें आप लोगों को 10 क्वेश्चन 10 नंबर के रहेंगे। कुछ इस प्रकार से आप लोगों को ऑब्जेक्टिव टाइप ये क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है। इसके अलावा भी आप लोगों को जो है यहाँ पर कट ऑफ मार्क देख सकते हैं जो है अठारह number general EWS ex serviceman के लिए रहेगा, एससी एसटी ओबीसी के लिए जो है सत्रह नंबर रहेगा। कम से कम आप लोगों को जो है इतने नंबर लाने होंगे। जी हाँ दोस्तों, इससे कम नंबर लाएंगे तो आप लोगों का सिलेक्शन नहीं होगा। इसके ऊपर जितना लाए रहेंगे उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें भी आप लोगों का कट ऑफ तैयार किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोगों का केवल क्वालिफाइंग है, ठीक है, क्वालिफाइंग कट ऑफ है। इसमें इतना नंबर ला देंगे तो आप लोग क्वालिफाई रहेंगे, लेकिन जितने सीट रहेंगे उसके अकॉर्डिंग भी आप लोगों को जो है वहाँ पर इसकी अलग कट ऑफ तैयार होती है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए आप मत सोचिए कि सत्रह नंबर केवल ला देंगे तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। आप लोग जितना अच्छा नंबर लाएंगे उतना ही आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का ट्रेड टेस्ट कराया, जो कि 50 नंबर का आप लोगों का ट्रेड टेस्ट रहेगा। जिस भी पोस्ट में अप्लाई किए हुए हैं उसमें ट्रेड टेस्ट कराया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर नोटिफिकेशन के माध्यम से देख लेते हैं किस ट्रेड में अप्लाई किए हुए हैं, तो क्या क्या यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे और कितने नंबर आप लोगों से इसमें दिए जाते हैं। यदि आप लोग कहेंगे तो मैं पर्टिकुलर आप लोगों को वीडियो एक अलग से ला दूंगा केवल ट्रेड टेस्ट के ऊपर ही, ठीक है। उसके बाद मेरिट लिस्ट तैयार आएगी, फिर फाइनल सिलेक्शन कराया जाएगा। तो अब मुख्य चीज़ जो है आप लोगों का वो आप लोगों का फिजिकल। जी हाँ दोस्तों, फिजिकल जब आप लोगों का पहले कराया जाएगा तो वो फिजिकल कब कराया जाएगा, ठीक है।
तो देखिए मेरे फ्रेंड्स, आप लोगों का फिजिकल जो है मार्च मंथ, ठीक है, मार्च मंथ में यहाँ पर अभी तक कराए जाने की उम्मीद यहाँ पर जताई जा रही है। फिलहाल ये एक्सपेक्टेड डेट है, कोई अभी क्लियर डेट नहीं आया हुआ विभाग की तरफ से है, ये एक्सपेक्टेड डेट है। अभी जो भर्ती आई यहाँ पर निकाला जब गया भर्ती, तो इसको मार्च तक जो है यहाँ पर फिजिकल कराए जाने को लेकर जो है इसी प्रकार से शेड्यूल में सारी चीज़ें काम चल रही हैं, वर्क्स जो है विभाग में चल रहे हैं और सब कुछ बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहे हैं। यदि ऐसे ही चला तो आप लोगों का लास्ट मार्च तक, जी हाँ दोस्तों, लास्ट मार्च तक आप लोगों का फिजिकल करा लिया जाएगा। यदि फिर भी आगे चलकर विभाग में जो है कोई प्रॉब्लम्स या फिर कोई, क्योंकि आप लोगों का कोरोना का माहौल इस बार फिर से स्टार्ट हो चुका है, यदि ऐसी कोई प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं तो शायद आप लोगों का ये डेट भी डिले हो सकता है। फिलहाल अभी जो वर्क्स चल रहे हैं विभाग में वो बिल्कुल मार्च को मानकर ही चले जा रहे हैं। तो जो भी अपडेट हमारे पास रहेगी मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा। तो आप लोग मार्च मानकर जो है अपनी तैयारी को जितना हो सके उतना तेज करते जाइए, ठीक है। रनिंग को करिए, आप लोगों को मैंने रनिंग के बारे में बता दिया है। 1600 मीटर का रनिंग हुआ जिसके लिए साढ़े सात मिनट टाइमिंग दिया जाएगा मेल कैंडिडेट के लिए। वह फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है 800 मीटर का रेस रहेगा जिसके लिए इनको जो है चार मिनट पैंतालीस सेकंड का टाइमिंग दिया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को इसके बारे में सारी नॉलेज मिल चुकी है। कोई भी और जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को जरूर रिप्लाई करूंगा। बाकी मैं मिलूंगा आप लोगों को ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। बस जाने से पहले आप लोगों से यही कहूंगा कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ साथ इसी प्रकार से इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करे रहेंगे तो आप लोगों को जो है हमारे द्वारा जो भी अपडेट हमारे पास आती रहेंगी सभी की सभी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाकी मैं मिलूंगा फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।